हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आपको जय श्री श्याम। आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए होममेड पेडीक्योर का तरीका। जी हाँ, घर की सिंपल चीज़ों से, जो हमारे घर में ही अपनी रसोई में ही इजीली अवेलेबल हो जाती हैं, उन चीज़ों से आप कैसे अपने पैरों की शाइन को वापस से ला सकते हैं। हम ज़्यादातर जो है फ़ोन में देख लेते हैं अपनी ब्यूटी टिप्स, हेल्थ टिप्स, बाकी सारी अदर चीज़ें, पर आप अपने पैरों का ध्यान नहीं रखते हैं। तो मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ एक सिंपल के तरीके से एक होममेड पेडीक्योर का तरीका। तो चलिए मेरे साथ और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, और आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।
मैंने यहाँ पर दो नींबू ले लिए हैं। अगर बड़ा नींबू है आपके पास तो एक ही ले लें। मेरे पास अभी छोटे नींबू थे दो, तो मैंने इस कारण से दो ले लिए हैं। मेरा एक इंग्रेडिएंट्स हो गया। ये है मेरा बेकिंग सोडा। सेकंड हमने बेकिंग सोडा लिया है, एक चम्मच समथिंग बेकिंग सोडा ले लें आप। ये दो चम्मच दही है। दही इसमें अपनी लाइटिंग मॉइस्चराइज़र का काम करेगा, लाइटनिंग का और मॉइस्चराइजिंग का। ये आधा चम्मच समथिंग नमक ले लिया है मैंने। और यहाँ पर मैंने दो शैम्पू के पाउच लिए हैं। आप किसी भी कंपनी का शैम्पू ले सकते हैं, कोई सी भी क्वालिटी का आप ले सकते हैं। ये हमने अपने पांच इंग्रेडिएंट्स कर लिए हैं अपने पेडीक्योर बनाने के लिए, जो हमारे काम आएंगे और हमको ईज़िली मिल जाएंगे अपने घर में ही। मैंने यहाँ पर एक बड़ी भगोनी पानी अपना गर्म होने के लिए गैस पर रख दिया है। मैंने बड़ी भगोनी का यूज़ इसलिए करा करा है ताकि कि हमें ज़्यादा क्वांटिटी क्वांटिटी में पानी की ज़रूरत पड़ेगी और ज़्यादा पानी हम अपने टब में डालेंगे और ज़्यादा से अच्छे से गर्म कर लेंगे तो पानी जो है हमारा थोड़ी देर तक गर्म रहेगा, जल्दी ठंडा नहीं होएगा। तो हमारे पैर जो है अच्छे से रिलैक्स फील करेंगे पानी के अंदर, इसलिए हमने बड़ी भगोनी का यूज़ किया है। यहाँ पर मेरा पानी जो है गर्म हो चुका है। हमें इसका टेम्परेचर गुनगुना ही रखना है। गुनगुने से थोड़ा ज़्यादा आप गर्म कर लें ताकि कि टब में आप जब भी पानी डालें तो वो थोड़ी ज़्यादा देर तक आपका पानी जो है गर्म रहे और आपके पैर जो है ज़्यादा टाइम तक इसमें रिलैक्स फील करें। मैंने यहाँ पर इस तरह का टब ले लिया है। इसमें थोड़ा पानी मैंने ठंडा डाल डाल दिया है और जो मैंने अपना पानी गर्म करा था वो अपना गर्म पानी मैंने इसमें डाल दिया है ताकि कि ये गुनगुना हो गया है अच्छे से। और मैं इसमें अब जो मैंने नींबू डालने थे वो नींबू कट करके डाल रही हूँ। मैंने दो नींबू लिए हैं, उनका नींबू का रस मैं इसमें अच्छे से ऐड कर दूँगी और ताकि कि हम पूरा अच्छे से मिलाएंगे ताकि कि हमारा नींबू का जरा सा भी रस जो है बिल्कुल भी वेस्ट ना जाए। इस तरह से पानी में अच्छी तरह से डाल डाल कर आप अच्छे से पूरा रस जो है निचोड़ लें ताकि कि सारा रस जो है पानी में अच्छे से चला जाए। और नींबू में जो है विटामिन सी होता है, वो हमारी स्किन में लाइटनिंग का काम करता है विटामिन सी।
नींबू हमारे अदर जो हेल्थ हेल्थ प्रोडक्ट होते हैं, स्किन स्किन मॉइस्चराइजिंग की जो क्रीम वगैरह होती है उसमें भी नींबू का यूज़ किया ही जाता है। तो नींबू हमारी स्किन के लिए हर तरह से अच्छा होता है, इसलिए हम ज़्यादातर जो है नींबू का यूज़ करते हैं। और ये मैंने बेकिंग सोडा ले लिया है, बेकिंग सोडा हम मैं इसमें डाल दूँगी। और जो मैंने नमक लिया था आधी चम्मच, वो नमक मैं इसमें डाल दूँगी। और इसके बाद जो हमने शैम्पू ऐड करना था इसके अंदर, शैम्पू मैं इसमें ऐड कर दूँगी। आप कोई सी भी क्वालिटी का शैम्पू यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ क्लिनिक प्लस के दो पाउच लिए थे, उनको ही मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और हमें इन सब चीज़ों को अच्छे से मिलाना है, अच्छे से इसमें घोलना है ताकि कि जो है सारी चीज़ें इसमें अच्छे से मिल जाएं। अगर हम इसे अच्छे से ना नहीं घोलेंगे तो क्या होंगी, चीज़ें नीचे बैठ जाएंगी, इसमें अच्छे से मिल नहीं पाएंगी। तो जो इतना जो अच्छे से जो बेनिफिट मिलना चाहिए वो हमें मिल पाएगा। और हमारा पानी रेडी है। ये मेरे जो है पेडीक्योर करने के पहले के पैर हैं, देख सकते हैं आप इसमें कितनी ज़्यादा डर्ट लगी हुई है। मैंने काफ़ी दिन हो गए हैं मैंने अपने पैरों की कोई भी सफाई नहीं करी है अच्छे से। और इसमें आप देख सकते हैं कितनी मेरी ब्लैकनेस और टैनिंग है पैरों में। और यहाँ आप नाखूनों के पास में और उंगलियों में हमारी जो है डर्ट अच्छे से जम जाती है, निकल नहीं पाती है वो हम कितना भी रगड़ें। तो ये मेरे पहले के पैर हैं और अब हम और हमारा पानी जो है बिल्कुल रेडी है। अब मैं अपने पैर इसमें डाल दूँगी। हमें इसमें दोनों पैरों को अच्छे से डाल देना है और हमारे पानी का लेवल इतना होना चाहिए कि हमारे पैर जो है उसमें आसानी से डूब जाए और हमारे पैर जो है इसमें अच्छे से रिलैक्स करेंगे। तकरीबन तकरीबन हमें 10 मिनट तक अपने पैरों को इसमें डाल करके रखना है। 10 मिनट तो रखना ही रखना है ताकि कि जो है हमारे पैरों की जो गंदगी है, जो उसमें अपनी टैनिंग है, जितनी भी उसमें गंदगी लगी हुई है वो सारी हट जाए। अगर हम 10 मिनट तक नहीं रखेंगे इसमें अपने पैरों को तो उतना फ़ायदा नहीं होगा जितना कि हमें होना चाहिए। तो हमें पूरा फ़ायदा लेने के लिए कम से भी कम अपने पैरों को 10 मिनट तक इसमें डालना ही है। और हमारे पैर जो है इस गुनगुने पानी के अंदर बहुत रिलैक्स फील करेंगे। इसमें नमक है तो नमक वैसे भी जो है हमारे जो दर्द वगैरह में भी रिलैक्स फील कराता है, इस इसलिए हमने इसमें नमक ऐड करा है। तो आप देखेंगे कि इसमें आप बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील करेंगे जब पैर डालेंगे। और इस तरह से आप एक स्क्रबर ले लें, जो अपने नहाने का स्क्रब होता है वो ले लें और उससे आप अपने पैरों को इस तरह से रगड़ें बीच बीच में। इस तरह से रगड़ने से आप आप चाहें तो रगड़ सकते हैं, अगर आप ना चाहें तो कोई दिक्कत नहीं है। पर जैसे कि आपकी एड़ियों में और आपके जो आगे की जो उंगलियां होती हैं उनमें मेल जो है जमा रहता है, वो आसानी से निकलता नहीं है। और काफ़ी दिनों में अगर आप पेडीक्योर कर रहे हैं तो वैसे भी वो जम जम जाती है, वो जो डर्टीनेस होती है। तो इस तरह से अगर हम बीच बीच में इस तरह से स्क्रब करेंगे पैरों में तो हमारी जो डर्टी स्किन है वो अच्छे से निकल जाएंगी। डर्टी स्किन सेल्स जो होते हैं वो अच्छे से इस पानी में ही निकल जाएंगे और हमारा पैर जो है वो अच्छे से साफ़ होएंगे हमारे पैर। तो इस तरह से हमें रगड़ना है बीच बीच में और अपनी एड़ियों को और अपने दोनों एड़ियों को अच्छे से रगड़ें ताकि कि हमें जो है पूरा फ़ायदा मिले पेडीक्योर का। और जितने भी सामान हमने इसमें डाले हैं पानी के अंदर वो पूरा पूरा फ़ायदा दें अपने पैरों को। इसलिए आप इसे अच्छी तरह से रगड़ते रहें, कम से भी कम पाँच मिनट तक अपने पैरों को इस तरह से रगड़ें ताकि कि आपको पूरा बेनिफिट मिले। और इस पानी के अंदर हमने जो भी जैसे नमक डाला है, बेकिंग सोडा डाला है, नींबू डाला है, शैम्पू डाला है, तो जो भी सब चीज़ें हैं वो सारी मिलकर के इसमें काम करेंगी। और इस तरह से हम बीच बीच में अपने पैरों को रगड़ेंगे तो वो सारी चीज़ें मिलके हमारे पैरों को जो है अच्छे से नरिश करेंगी स्किन को, और जो है हमारा पूरा फ़ायदा मिलेगा इस तरह से करने से। तो जितनी भी डर्टीनेस और गंदगी है वो सब अच्छे से हमारी पानी में ही निकल जाएगी। इसलिए हमें कुछ देर तक स्क्रब करना है। और स्क्रब करने के बाद हमें अपने पैरों को थोड़ी देर इस पानी के अंदर ऐसे ही रखना है। आप देख सकते हैं पानी गंदा हो गया है, आ, ये पानी गंदा हो चुका है और हम, हम पैरों को निकाल लेंगे। ये हमने पैर जो है निकाल लिए हैं अपने और मैंने वापस से टब का ही यूज़ किया है। आप चाहे तो इस मेथड को बाथरूम में भी कर सकते हैं। बाथरूम में करेंगे तो आपको ऐसे टब का यूज़ नहीं करना पड़ेगा, पर जैसे कि अगर आप बाहर कर रहे हैं तो टब का यूज़ करेंगे तो क्या है, जो भी गंदगी होगी वो इधर उधर नहीं फैलेगी, टब के अंदर ही रहेगी। और मैं यहाँ पर दही से लगा लूँगी अच्छे से अपने पैरों में। दही जो है अच्छे से मॉइस्चराइजिंग का काम करेगा, स्किन लाइटनिंग का काम करेगा हमारे पैरों को। तो मैं अच्छे से मसाज कर लूँगी इसमें दही की। हमें दोनों पैरों की उंगलियों में, दोनों अंगूठों में अच्छे से रगड़ रगड़ के जो है मसाज करनी है दही से। और दही को जो है मैं थोड़ी सी देर इसे लगा कर भी रखा रहने दूंगी। जितना भी दही है, जितना भी आपने लिया है वो दही आप पूरा उसका यूज़ कर लें। और इस तरह से अगर आप लगाएंगे तो आपकी जो है दही की जो गंदगी होगी वो इधर उधर फैलेगी नहीं। इसलिए मैंने टब का यूज़ करा है और टब में ही मैं अपने पैरों को थोड़ी सी देर रखूँगी। और इस तरह से मैं दोनों पैरों में अच्छे से लगा करके दही को रखूँगी थोड़ी देर, और ताकि कि जितनी भी गंदगी है वो दही हमारी जो है अब्जॉर्ब कर ले और मॉइस्चराइज़ करे वो हमारे पैरों को, इसलिए। और मैं इस तरह से लगा करके कुछ देर रहने दूंगी अपने पैरों में दही को ऐसे ही। और मैंने कम तकरीबन पाँच मिनट तक ऐसे ही रखे रहने दिया था दही को पैरों के अंदर। और मैं यहाँ पर अब पानी से पानी डाल डाल करके अच्छे से अपने पैरों को वॉश कर लूँगी।
थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हम अच्छे से वॉश करेंगे अपने दोनों पैरों को। और यहाँ पर मैंने अलग से ही बाल्टी में पानी भर करके रखा था, जिसलिए मैं टब में ही इसे अच्छे से, ताकि कि मैं अपने पैरों को वॉश कर लूँ बाहर ही। अगर बाथरूम में आप इस टेक्निक को करेंगे तो आपको ऐसे कोई पानी वगैरह फैलने की, गंदगी वगैरह की कोई टेंशन नहीं रहेगी। पर अगर बाहर आप ऐसे करेंगे तो आपको टब में अच्छे से आपका पूरा पानी चला जाएगा। और मैंने जो है टब के बाहर अपने पैरों को निकाल लिया है। मैं बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील कर रही हूँ अभी, मेरे पैर भी बहुत रिलैक्स फील कर रहे हैं। और ऐसे कोई भी मॉइस्चराइजिंग लोशन ले लें, क्रीम ले लें, कुछ भी ले लें आप जो आपके पास अवेलेबल हो। मेरे पास लोशन अवेलेबल था तो मैं यहाँ पर अब अपने पैरों में अच्छे से लोशन की दोनों पैरों में अच्छे से मसाज कर लूँगी। मॉइस्चराइज़र लगाना बहुत ज़रूर ज़रूरी है पेडीक्योर करने के बाद, इससे हमारे पैरों की शाइन बनी रहेगी। और दोनों पैरों में अच्छे से हम मसाज कर लेंगे मॉइस्चराइज़र की, लोशन की। तो मैं यहाँ बस वही मसाज कर रही हूँ। और मेरा पेडीक्योर जो है बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। और अब आप देख सकते हैं मेरे पैर पहले कैसे लग रहे थे और अब कैसे लग रहे हैं। मैंने अच्छे से नेल पेंट भी लगा ली थी अपने पैरों में। काफ़ी दिन हो गए थे मुझे पैरों में नेल पेंट लगाए, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना आज पेडीक्योर के साथ साथ नेल पेंट भी लगाई जाए। आ, देख सकते हैं आप इसकी पूरी डर्टनिंग जो थी मेरे पैरों की वो निकल चुकी है अच्छे से, और मेरे पैर जो है बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील कर रहे हैं अभी। तो कैसा लगा आप लोगों को मेरा वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा और कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताइएगा। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दें। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अलविदा।